तीन और मुनिसिपल कॉपरेशन्स में आज प्रश्य मंगाल में चुनाव हो रहा है और हमारे साथ इसवग विदान नगर के विदायक और राजी के मंतरी सुजीद बोज जी है सर एक चीज आप से डिरेक्ट पूछेंगे कि अभी तक जो देखा है कैसा चल रहा है वोट? आप से विदाननगर नहीं बाकी जहां पर वोट वोहां पर बाहर से लोग लाकर राकिंग की कोशिष की जारी है वहां dit कि विदाननगर का ब्रतव कि जी नहीं है क Starbucks को लूए बोलता है यसां स्टेट पुलीस द्वारा एलेक्शन हो रहा है केम सीवी स्टेट पुलीस द्वारा ही हुआ था यह आप लगते ठीक है या फिर सेंट्र पुलीस बुलाना सेंट्र पुलीस द्वारा इसके बारी बाद में तो हम लोग दूसरों सेट मिलेगा इधार का जो स्टेट का जो लोग भी है लिडर भी आए उसको कोई लोग विशास नहीं करता है उसका कोई जोमी में माटी में कोई लोग नहीं है बीजेपी नहीं बलकि कॉंग्रेस और सीपीम ये भी कहते हैं कि स्टेट पुलीस त्रिणोमूल का है तो वो जैसा चाहेंगे वैसा ही इस्तमाल करते इसी लिए सेंट्र पुलीस कि देखिए सीपीम जो बोलता है सीपीम कि लास्ट तरी साल में किया किया है मानुस का डेमोक्रेसी भी और लोग डेमोक्रेसी जैसा खुतम कर दिया है नहीं तो दौजार एक में हम लोग विदायक हो जाता है हम लोग Iraqi करना है नौश करता हम लोग क्या लूट क्या रहे है किया है क्या चुनाओं में क्या किया है और सीबीम क्यान का मुक्रेल नहीं मंनागा सीफीम लोग ज़ा किया है बिंग मों का पुरा सदान से क्या है सीथी अक्री सवाल आप इनने खिलाफ एलेक्शन लड़ा था सब्साची दत्ता जो तुनमूल में थे फिर बीजेपी में चले गए वो फिर से चुना लड़ रहे हैं लेकिन तुनमूल के टिकेट पर यह मतलब आप कैसे देख रहें इस बुड़े विशें देखियो मेरा पार्टी में हम लोग का पार्टी सिंवल में लड़ेगा जीतते हैं आप खुश होंगे ने हम लोग चाहता है हमारा विदानागर में जो जितना सीट है एक्चुली सीट हमारा एक्चुली स्केंडियर जीतेंगे तो हम खुश हो हुआ हमने सुना सुजीत बोस के साथ हमने बात की जिन्होंने कहा कि स्टेट पुलीस के द्वारा इलेक्शन जो हो रही है वो सही है और सेंट्रल पुलीस इलेक्शन में आई थी और इस वाक्त उसकी कोई जरूरत है नहीं चार मुनिसिपल कॉपरेशन में इलेक्शन फिलहाल हो रहा है क्यामरापरसंट शाम शंत्र गोश के साथ जर्याग नेरोए